लेडिस एंग जर्लमेन हम क्रूजिंग आल्टिटूट पर पहुँच चुके हैं मैं हो विल्यम स्ट्रॉंग आपके आज की इस फ्लाइट का पाइलेट मेरे को पाइलेट है डैनियल प्रिंटिस लंडन पहुचने के लिए हम साड़े साथ घंटे की उडान भरने वाले है और फ्लाइट बिकुल टाइम पर है मौसम विभाग का कहना है कि मौसम साफ रहेगा तो आराम से बैठ कर सफर का मजा लीजिए तुमने वैसे बाल नहीं कटाया जैसी हमारी बात हुई थी जरा दिल की आखों से तो देखो शायरी सर आप कुछ लेंगे नो थैंक यू ये लीजिये माम थैंक यू सर आप कुछ लेंगे नए कल रात भी पार्टी थी क्या ओ शुष हाँ जरूर मिलेंगे ना क्या बिलकुल हम इस्क्यूज मी ये लीजिये माम विल मैंने सब कुछ चेक कर लिया है तुम ही क्या लगता है तुमने चेक कर लिया काफ ही है ये डानियल तुम मुझे डरा रहे हो ये क्या हो रहा है पता नहीं शॉट सर्किट तो नहीं देखा इसमें बस थोड़ा सा कम ओन डानियल बखवास बंद करो और पता करो प्रॉब्लम क्या है गाने सेंटर ये है आई ए फोर टू लगता है इंटर्मिटन इंस्ट्रुमेंट्स में प्रॉब्लम है हम उसे ठीक करने की कोशिश कर रहे है ठीक है आई ए फोर टू आगे का रास्ता विल्कुल साफ है अगर आपको किसी भी तरह की मदद चाहिए तो हमें बताइए का ठीक है आई ए फोर टू डैनियल मैं फ्लाइट इस तरह नहीं उड़ा सकता है ये क्या हो रहा है और गाने सेंटर ये है आई ए फोर टू आपने कहा था मौसम बिल्कुल साफ है पार्च मिर पहले तक रास्ता साफ था आई ए फोर टू ये स्टॉम अजानक से सामने आ गया स्कुएकर 7700 कोई दूसरा रास्ता है आपके पास हम कोशिश करके देख रहा है लेड़ीज जट्रमेन प्लीज अपने सीट्स पर बैठ जाएं आगे टर्बिलिन्स हो सकता था पासेंजर्स को बिठाकर अपने सीट्स पर चले जाएं वो रो अले जामन के यह क्या हो रहा है फ्लाइट प्रेश होने वाली है क्या अप तो लगता है हम इससे बचपाएंगे मुझे लगता है हमें यह यहसे सीधे चला चाहे है क्यान से हम रोल कर रहा है कि अ मैं है कि रहनी कर दोरा है इतना खर आप्टर विरेंच, मुझे तो लुग आस्त हो गए, पर ये था क्या, अच्छा, रहात हो गई है, अभी तो संसेट होने में लगभग एक घंटा बागी था क्यों कैप्टन, नहीं ऐसा कुछ नहीं हुआ, अचानक स्टॉम आ गया था, अच्छी खबर ये है कि हमने उसे पार कर लिया है, अब आगे का रास्ता स्मूथ है, आपने नोटिस किया होगा कि जब हम स्टॉम से पास हो रहे थे, उसी वक्त संसेट हो गया, बर्मीडा ट्रें क्रोस करते वक्त ऐसा अक्सर होता है, घपराईये मत, कल दूसरा संसेट देख लीजिएगा, बर्मुडा ट्रेंगल क्रोस करते समय, कभी-कभी जोट बोलना पड़ता है, क्या किसी और का भी कनेक्शन डाउन है, हाँ, बेरे भी फोन के सिग्नल्स नहीं मिल रहे हैं, बाप रे, तुम नहीं यह देखा, हमारे पास ऑल्टिट्यूड है, एर स्पीड है, फ्यूल भी है, लेकिन इतने से सिर्फ हवा में उड़ पाएंगे, फ्यूल भी काफी बची है, पर आगे कुछ भी हो सकता है, देखता हूं कुछ मैनेज कर सकते हैं क्या, गैंडर सेंटर, यह है आइए फोर टू, हमने स्टॉम पार कर लिया है, लेकिन हमारे इंस्टुमेंट्स के लिए आपकी मदद लगेगी, आइए फोर टू, गैंडर सेंटर, यह है लंडन बाउंड आइए फोर टू, आवाज आ रही है, मुझे आवाज नहीं आ रही है, फ अब भी नहीं, डानियल, एक चीज है जो बिल्कुल सही चल रही है, कौन सी चीज, हमारा रडार सिस्टम, बस यही ऐसी चीज है जो इंटरनाशनल एयरलाइन अवियोनिक्स के अपगरेडेशन के बाद भी नहीं बदली कही थी, जब तक ये काम कर रहा है, हम सब सेफ हैं, हम ठीक है, शुत्रिया, थैंक यू, सर मैं आपके लिए कुछ लेकर आँ, सारी, मैं आपको तुरी तकलीफ दूँगा, कोई बात नहीं, क्या लेंगे आप, नो थैंक यू, अज राज जल्दी हो गई है ना, वो स्टॉम की वज़े से हुआ है, जैसे कैप्टन ने बताया, तो आप लोग इंगलंड किस काम से जा रहे हैं, बिजनस या घूमने, दो नो, हम एकरण यूनिवर्सिटी में हिस्ट्री के प्रोफेसर्स हैं, लंडन में कन्वेंशन होने वाला है, हाँ वहाँ पर कुछ बहुत ही अमेजिंग प्री वार आटिफेक्स मेले है, जिसमें से हिटलर का मैप है, अरजेंटीना वाला, राइट? आप क्या कर रहे हैं? ओ मैं, मैं हर चीज का हिसाब लगा रहा हूँ, तुम जानती हो, मेरी उम्र में हर चीज का हिसाब रखना ही पड़ता है, क्योंकि पता नहीं, दोबारा जिंदगी मिलेगी भी या नहीं मिलेगी, दोबाइब आप रहे हैं, क्या हूँ, और पर बात है, क्या हूँ, पिर से कोई गुड नीज जरा वो देखो, यहां तो कुछ भी नहीं है, कुछ भी तो नहीं, इसका रेडार भी खराब हो गया है, क्या? पहले मुझे भी यही लगा था लेकिन कॉडिनेट्स तो मूव कर रहे हैं अगर रैडार खराब होता तो कॉडिनेट्स मूव नहीं करते मतलब कुछ तो है जिस पर हम भरोसा कर सकते हैं हमारे आसपास एयर ट्राफिक भी होना चाहिए क्यों है न ठीक है तो हम लूप बनाते हैं और कोई सलूशन ढूनते हैं कुछ भी नहीं है रैडार के हिसाप से हम लोग यहां पर अकेले हैं हो सकता है स्टॉर्म से ट्राफिक डाइवर्ट हुआ हो सिगनल्स वापस आने तक इंतजार करते हैं अगर ऐसा नहीं हुआ तो लंडेन पहुंचने में अभी कुछ गंटे बाकी है इसका मतलब यह नहीं है कि हम रास्ता भटक चुके है अगर हम क्लावड कवर से नीचे आ जाएं तो किसी शिपिंग लेन से या कार्गो शिप से हमें कोई विश्वल क्यूब तो जरूर मिल सकता है तो क्या यह करना सभी होगा बताओ अगर हमें कोई नहीं सुन पा रहा है तो यही एक रास्ता बचा है दिस इस कैमरेन हे कैमरेन वहां सब कैसे चल रहा है हम थोड़ी थक गए हैं लेकि सब ठीक है गुड मैं एक अनाउंस्मेंट करने वाला हूँ और मैं चाहता हूँ सब अपनी सीट्स पर बैठ जाएं हम डिसेंट करेंगे सब ठीक तो है नो हम बस निकलने वाले हैं एक हाई लेवल विंडशीर से सभी को सीट्स पर बिठा दो के ठीक है तर्विलंस हो साथी है यहे सब चेकत्तो है ना हमें सब को सीट्स पर बैठाना हो गा हम डिसेंट करने वाले है ह। वह कह रहे हैं कि तरभ१िलेंस हो सकती है कैसा अब और पिलिंस लेडिस एंजन्टमेन, सभी लोग अपनी अपनी सीट्स पर बैट जाएए, हम टर्बुलेन से निकलने वाले हैं, इसलिए क्लाउट्स के नीचे से जाएंगे, यह नॉर्मल सी बात है, फिर भी आप सब अपनी जगह पर बैट जाएए यहां सब से क्योड है, काप्टन तुम ठीक हो? हाँ, मैं ठीक हो, यकीन करो, मैंने अपने करियर में ऐसा होते हुए बहुत बार देखा है, घबरानी की कोई बात नहीं है, ओके जमीन, मतलब अट्लांटिक हमारे नीचे ही है, होना तो चाहिए अच्छा, मतलब हम भटक गए हैं, गैंडर सेंटर, मेरी आवाज आ रही है, बाहर देखते रहना कोई रेडियो टावर्स हो, ब्लिंकिंग लाइट्स जैसा कुछ रेडा के हिसाब से यहाँ पर बीस किलोमेटर दूर एक छोटा प्लेन है, यह क्या, यहाँ तो बहुत सारे प्लेन्स है, पक्का वो प्लेन्स ही हैं न, मैंने ऐसा कभी नहीं दिखा, are you sure? मैं इस बारे में sure तो नहीं हूँ, लेकिन हम किसी चीज के तरफ बढ़तो रहे हैं आगे बहुत अंधेरा है, वो स्टॉम भी हो सकता है वो कोई स्टॉम नहीं है, वो एक फायर है जो आगे, वो एक प्लेन्स है ऑख रारे संय क्योंट, भूली टार दिम्ल मनें मेंफने इसार जन उस्क्राइजंगर मुझाए ellis और जो पंदे पंदे अजक्व इसे न्हीं होग संड़े विद्विया अरूत, छिसा मेरा और देम जल्दी करो दैनियल नाव लाइट्स बंग करतो नहीं हम बहुत नीचे आ चुके हैं रुक जाओ रेडार पर ध्यान रखो के ये सब क्या हो रहा है कहीं हमें भी यूख्रेण की plane कि तरह कोई शूट तो नहीं करने वाला हो क्या representatives कि ought कि जब तक हमारे कैप्टन हमसे कुछ नहीं कहते हमें पैनिक करने कीई जरुरत नहीं है सब कुछ ठीज है मैं तुमसे कुछ सवाल कर रहा हूँ, ओके? जैसे ही हमें बता चल जाएगा, सर, हम आपको जवाब दे देंगे. क्या? सुनो! सुनो, मुझे जवाब चाहिए! सर, मेरा हाथ छोड़ दीजिये. सर, अगर आप नहीं बैठे, तो हमें कोई आक्शन लेना पड़ेगा. इसलिए बैठ चाहिए! ठीक है. Cameron. विल क्या चल रहा है? हम सब संभा लेंगे. महाँ पर सब ठीक है न? सब ठीक है. बस थोड़े कंफ्यूजड और डरे हुए. मैं उनसे बात करता हूँ. हम जल्दी तुम्हे सब बताते हैं. तुम सब को शांत करो, के? लगता है सब ठीक है. आसपास कुछ नहीं है. मैं हमारे और उनके बीच थोड़ा डिस्टन्स रखने वाला हूँ. कुछी देर में हम डग करेंगे, ओके? क्या? वेल, उचली बार भी उससे कोई फर्क नहीं पड़ा था. हमें पता भी नहीं हम कहा हैं. इंस्ट्रूमेंट्स के बिना हमारे पास बस लैंडमार्क का यह उप्शन है और वो क्लाउड के उपर से नहीं दिखते हैं. सकी हमें वाइनमार्क का जाते हैं. थो हमें अब मदेशन हैं. श्रूम में वस्ट्रूम आख लिए लेकिन अब सबढ़ के इंड़ा कि रवत कि अथा सूम की वज़ा फिक्र करने की कोई ज़वते की ज़वते हैं आपसे रिक्वेस्ट है कि आप शान रहिए. बहुत अजीब है. क्लाइट क्रू आपकी मदद करेंगी. Excuse me, sorry. ने, ने, बताये में क्या कर सकती हूँ. Actually, हम आपकी help करना चाहते हैं. Sorry gentlemen, अभी मजा का वक्त नहीं है, हम बात में बात करते हैं. सुनिये. Captain, मैं Cameron. देखो, अभी हम बात में कर से. Captain, मेरा नाम है Bennett, और यह मेरा कलीग है Dale. Listen, मेरी बात सुनिये आप. Roger, Rana, help, शाहिए यहाँ पर. Captain, आप जानते हैं वो कौन से aircraft हैं? Please, आप लोग अपनी seat पर जाएए. आप अपनी seat पर जाएए. वो इंकल, GU88. आपको पता है न, यह Allowed नहीं है? Sir, कहा ना चले जाहिए? Please, आप लोग जाहिए. सुनिये, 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 ऐसा हो ही नहीं सकता कि वो प्रेंस भी मौजूद है. Sir, please, आप लोग जाहिए. यह क्या? यह जाहिए नहीं नहीं. जल्दी पताएए. क्या आपका रेडियो काम कर रहा है? स्टाटिक्स मिल रहे हैं, लेकिन… लेकिन जब से आम आप से निकले, तब से कोई कॉटक्ट नहीं हुआ है. हाँ, सही का. ऐसा इसलिए क्योंकि बहुत जादा अलाइड रेडियो टॉवर्स नहीं थे. नाइन्टीन फॉर्टीज में. हे, तुम दरो मन. सोचाओ ना. मुझे नीन नहीं आ रही है. मुझे भी. अजीब बात है. कोस्ट लाइन और उन प्लेन्स को देखते हुए ऐसा लग रहा है कि हम सेन नजहर से गुजरते हैं जहां बॉम्बिंग हुई थी. जून उनीस सो चालिस में फ्रांस में बॉम्बिंग की गई थी जर्मन्स की दुवारा. मेरे पास इसके लिए टाइम नहीं है ने अपनी सीट्स पर वापस लेज़ू. ठीक है अब चलिए. रुकी अपनी लोकेशन पता लगाने में हम अपकी मदद कर सकते. क्लाउड्स की नीचे जाके वर्ल्ड वार टू के जोग्रफी की बार में पता लगा सकते. आप मदद कर सकते हैं पर अभी अपनी सीट्स पर चले चाहिए. ओगी कैप्टन. और लूर एल्टिटूड पर अगर आप 1940 की वीकर फ्रिक्वेंसी को कैच कर सकते हैं तो अच्छा रहेगा. मुझे ट्राइवल के बारे में कुछ नहीं सुना. पहले पता लगाते हैं कि हम कहा हैं. भले ही आप सही हो, जो कि बिल्कुल मुम्किन नहीं है. तो बता ये वापस कैसे जा सकते हैं. हमें एक और स्टॉम में जाना ही होगा. अगर एक स्टॉम यहां पहुंचा सकता है, तो दूसरा यहां से निकाल भी सकता है. तो अब हम दूसरे स्टॉम का इंतजार करें. येस. कैमरोन तुम प्लीज इन्हें वापस लेजाएं. जेंटलमें प्लीज. तुम सब चुप रहना. समझ के? ठीक है? येस, कैमरोन. चलिए, सीट पर जाएए. यहां पर कुछ इलेक्ट्रिकल इशोज हो रहे हैं. लेकिन उन प्लेंस का गया, और वो बॉंब्स? मैं नहीं चाहता कि कोई पैमिक करें. हम संभाल लेंगे. कैप्टन, हम सब संभाल लेंगे. मैं आपके साथ हजारों बार प्लेन उड़ा चुका हूँ. लेकिन आपने कभी हार नहीं मानी. हम एक और डिसेंट करने वाले हैं, लेकिन चंता की कोई बात नहीं है. आपके सहयोग के लिए धन्यवाद. समझ नहीं आ रहा है कि यह हो किसे सकता है. ऐसा ही हुआ होगा. तुमने अपनी फिजिक्स की डिकरी कभ ली थी, प्रफैसर? तेको फाल्तु की बाते मत करो, मुझे कुछ सोचने दो. क्या चाहिए आपको साथ? क्या चाहिए आपको साथ? आपने सुना नहीं हम लो ऑल्टिटूड पे जा रहे हैं सिचुएशन समझने के लिए? नहीं पर… ओके, लेकिन यह चल क्या रहा है? मैं वादा करती हूं सा, जैसे ही सबको पता चल जाएगा मैं आपको बता दूँगा, प्लिस मेरा हाथ छोड़िए. नहीं, नहीं, तु मेरी बात तुछ… Thank you. और एक बात सुन लीजे. अगर अब आपने मेरा हाथ पकड़ा, तो आपको बहुत बड़ी दिक्कत का सामना करना पड़ सकता है. ओके, अगर हम कोई लेंडमार्क पहचान सके तो वो अच्छा रहेगा. पुश्किल होगा, बेना 21st Century के लाइट पॉलिशन के हिसाफ से तो तुम तुम शौर हो कि वो सेंड नजर ही था? तेखो इतनी ख़दरनाग बॉम्बिंग सिफ नाइटिन फॉर्टीज में ही हुई थी. ओल्राइट, ठीक है. मुझे पैंसिल निकाल लें तो. मुझे पैंसिल नाइटिन फॉर्टीज में ही हुई तुम पर नजर रखने होगी. अब तुम मजशुरू हो जाओ. टाइम ट्राइबल स्टॉर्म इंपॉसिबल है. मुझे पता है, लेकिन ये सब भी मिनिंग्लेस है. सब समझ आएगा जब हमें पता चलेगा हम कहा हैं. अभी इस पर फोकस करो, okay? मेडे, यह आई-ए फ्लाइट 42 आउट अफ टेलस. मेरी बात ध्यान से सुनी है. हम हीत्रों के रास्ते पर थे और अचानक रास्ता भटक गए. रिपीट, यह आई-ए फ्लाइट 42. मेडे, कोई मेरी आवास सुन रहा है. ओवर. रेडार के मुताबिक दूर दूर तक कोई नहीं है. अब पता लगाता हैं कि आखिर हम है कहाँ. इस जरह वहाँ देखो. क्या वो एक रिवर है? शायद पता नहीं. स्केच तो बनाई लो. मुझे यकीन ही हो रहा है. हमारे नीचे अभी वोल्ड वार चल रही है. फुल्ड स्वेंग. अगर यह वाकरी जून चल रहा है तो हिटलर अपनी फोर्स के साथ कफी आगे निकल चुका होगा. और एक हफते बाद वो पैरिस में होगा. यहां तो लाइट सुनी चाहिए. सिडीज? शायद पावर कटिंग होगी. इसलिए किसी से कनेक्ट नहीं कर पा रहा है. रिपीट. यह है फ्लाइट फॉर्टी टू. अगर कोई मुझे सुन रहा है तो प्लीज रिस्पॉंड कीजिए. फ्लाइट रिपीट ओपावर कोई सुल रहा है? वो लुक सच बोल रहे थे. हम फ्रांस में हैं. वो उटानिया. रूक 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 रूक. जरूक रूक जमन हैं गया. ऐस्पेस. ओवर. हलो. यहेँ कैप्तेन विल्यम स्ट्रॉंग. आप मुझे सुन सकते हैं. आपकी मदद चाहिए, सुन रहे हैं आप यह है फ्लाइट पोर टू आउट अफ डॉलिस हम रास्ता भटक गए है शायद हमने कुछ जर्मन बॉम्बर्स देखें बॉम्बर्स आप कह रहे हैं कि आप एक एरग्राफ में है हाँ हलो मेरा नाम कॉर्परिल नाइजल शेफिल्ड है मैं आपको बता दू यह मेरी ड्यूटी है कि मैं लॉंग रेंज ट्रांस्मिशन को इंटरसेप्ट करो और आप भूल रहे हैं कि अभी हेरग्राफ में जाना गलत है देखिए मेरे पास बाकवास के लिए वक्त नहीं है क्या आप किसी सिविलियन एर ट्राफिक कंट्रोल से मुझे कनेक कर सकते हैं प्लीज एर ट्राफिक कंट्रोल ये एक वार जोन है कोई है जो हमारी मदद कर सके कोई भी ठीक है कैप्टन आप मिलिटरी की कौन सी ब्रांच से हैं हम एक कमर्शल एरलाइन हैं इंटरनाशनल और आप एक जर्मन बॉम्बिंग एरिया में उड़ रहे हैं नहीं अजीब बात है देखिए क्या आप हमें बता सकते हैं कि अभी जी एम टी क्या है और साल आप मजाग कर रहे हैं देखिए प्लीज हमारे सवालों का जवाब दीजिए ओके आज 17 जून 1940 आपकी कॉमर्शिल एरलाइन्स वाले केलेंडर्स नहीं देते क्या अगर आपकी तफ्तीश खत्म हो गई हो तो आप इस चैनल को डिसकनेट कर सकते हैं सुनो, मुझे नहीं पता कि तुम हमें धुका देनी की कुर्शिश कर रहे हो लेकिन हम यहां फसे हुए हैं और सिर्फ तुम ही हो जिससे हमारा कॉंटाक्ट हुआ है धुका? बिलकुल नहीं अब प्लीज इस फ्रिक्वेंसी से रिमूव हो जाए और कैसे समझाओं कि यह कमर्शिल एरलाइन है जो फस गया है अब यह तो मैं नहीं बता सकता कैप्टन यह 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 होना यह यह होना चाहिए अगर यह रैन है तो इसका मतलब कैप्टन को इनफॉर्म करना चाहिए चलो देखो अगर तुम मसा कर रहे हो तो मेरी बात ध्यान से सुनो हमारे पास सिर्फ कैप्टन शायद मैं पता है कि हम कहां पर हैं नाइजल मेरे साथ हिस्टरी के प्रोफेसर्स हैं और उन्हें पता है कि इस वक्त हम कहां पर हैं यह क्या कह रहे हैं आप देखो हमने एक रिवर और उसके आस पास की सराउंडिंग हिल्स को पहचान लिया है हम हम अभी फ्रांस की रेंड रिवर के उपर से गुजरे हैं बॉंबिंग के बाद के टाइमिंग के हिसाब से हमारी बेस कैस है हम बिल्कुल शौर है कि हम से नेजरिव में हुए बॉंबिंग के उपर से गुजर रहे हैं जहाँ पर RMS Lancastria पर अटैक हुआ था और वहाँ पर दूबी थी दूबा था Lancastria अगर यह सच भी है तो आप लोगों को कैसे मालो तुम्हें शायद यकीर नी होगा लेकिन हम टीसी से लंडन जा रहे थे एक कमर्शिल फ्लाइट में 21st century में और अचानक से एक स्टॉर्म या कुछ ऐसा आ गया और हम यहाँ पाँच गए यह अजीव है वो सब छोड़ो हमें बस इतना पता है हम आस्मान में रास्ता भटक गए हैं और हम एक वार सोन में हैं नाहेचल तुम्हारी मदद के बिना हम वर सकते हैं अगर हम तुम्हें सेंडिजल के बॉम्बिंग के बारे में बता दे तो जा आप बता सकते हो तो दी एर फोर्सेज यूके जे यू एक एट एट हैंकिल एच इव उन इलेवन मैं स्मिट बी एफ वन वन जीरो लाइकली प्रोटोटाइप्स और लैंकास्ट्रिया अगर तुम लोग सीरियस हो तो आधे घंटे में इसी फ्रिक्वेंसी पर कॉल बैक करना हम आधा घंटा नहीं रुक सकते हमें पांच मिनिट में कॉल करो अब मुझसे जो हो सकता है वो मैं करूंगा ओपर वाले मदद करना जरा वो दिखाना जहां तुम्हें दो पॉइंट्स डून है तुम्हे रास्ता पता है शायद फिर हम अपनी रेंज पता कर सकते हैं फ्यूल हाफ टैंक से कम हो गया है आओ कैसे हो करनल एक मिनिट कोई ख़ब मिली एक ट्रांसमेशन सर लेकिन आपका उसके बारे में जाना ज़रूरी है आपका बारे में ख़रूरी है लेडिस और जेंटलमेन, मैं मेरे पास वो इन्फरमिशन है जो फ्लाइट क्रिव आपको नहीं दे रहा है सर, मुझे हाथ मतलगा मैं जानता हूँ अजीब लगेगा, फिकी मुझे लगता है हमने किसी तरह टाइम ट्रेवल कर लिया है वैसे कितने ड्रिंक्स लिए हैं तुमने हम सबने वो स्टॉर्म देखा, वो प्लेंस, वो बॉम्स इन्हें पता है नो जाने कैसे हम वर्ल्ड वार टू के टाइम में आ गए हैं आप सब लोग प्लीज शान पहिए या आदूनस नहीं, हमें कोई कुछ नहीं बता रहा है, हमें जानने का हक है बैट जाओ, तुम हम सब को डरा रहे हो आप लोग को ये तो यकीन हो गया कि हम वर्ल्ड जून में हैं तो क्या हो गया? तो? हम बचने वाले नहीं है, ये प्लेन वॉर्ड के लिए नहीं है सुनिये, सुनिये, आपको पता है इसका मतलब क्या है देखिए बात सुनिये अभी हम जू ट्रेवल कर रहे हैं वो जू नैंटी फॉर्टी में फ्रांस के उपर है जमीन पर दुश्मन ने अपनी फोर्से से इकठी कर ली है हमारे पास, हम सब के पास बस एक मौका है यूमन हिस्ट्री को बदलने का हम दुश्मन को मार सकते हैं ओके लेकिन तुम्हारे हैसाब से हम यह कैसे करेंगे पहले भी उससे वार में मारने की कोशिश की गई थी लेकिन वो फेल हो गए थे ओके उस वार के टाइम उनके पास आउटड़ेट इंडेलिजिंस थी हम एक्जैक्ली पता है हिटलर कहा होगा सब कुछ इस बुक में है सारी बाते डिटेल में लिखी हुई है एसेस और हिटलर कहा होंगे इसके इंफर्मिशन है इसमें ठीक है लेकिन वो हमें मीलो दूर से देख लेंगे यह सूसाइड है हम यह नहीं कर सकते हैं हम पहले ही बॉंबर्स और और अठेक प्लेंस से घिरे हुए है हम बचने वाले नहीं है लेकिन हम इस प्लेन को लैंड करके हिटलर को धूंड कर उसे मार सकते हैं बास अब बहुत हुआ है ठोड़ो उसे वो सही कह रहा है अब बात हमें अपने हातों में लेनी होगी हम कुछ कर सकते हैं हमें लैंडिंग के लिए एक सेफ जगे चाहिए और पाइलर्स को कन्निंस करना होगा रुक जाओ रुक जाओ जगे पर चले जाओ मुझे लगा था आप हमारा साथ देंगे सर्जेंट हम ये वार जीत सकते हैं वाह क्या खूब कहां नहीं सुनाई है दरसल तुम इस प्लेन को हाइजक करना चाहते हो इसे टेररिजम कहते हैं क्या मैं एक धेश भगत हूँ सीधी तरह से मेरी बात मान जाइए क्योंकि मैं और प्राइवेट जैक्सन आपको कॉक्पिट में नहीं जाने देंगे तुम्हें लगता है तुम हमें रोख सकते हो तुम कोशिश करके तु देख लो हम तुम्हें भी इस प्लैन में यूज कर सकते हैं तुम हीरो बन सकते हो जब चाप को वापस लोड जाओ क्या हो रए ये क्या कर रहे हैं ये रोग में अर्फोई देखो वो इन्हें को क्या करते हैं, दूसरे को क्या करते हैं, बजा, वो इन्हें तूम यावास कैसी देखो, तुम समझ नहीं पा रहे हो नहीं सर, आप नहीं समझ रहे हैं हम कोशिश भी करते हैं, तो गलती होने के चांसे ज्यादा है भले ही आपको पता है दुश्मन कहा है, मेरा यकीन कीजिए मान लीजिए नीचे वर्ल्ड वार चल रहा है, और हमसे एक गलती हो गई बस एक गलती, तो दुश्मन के पास ये प्लेन होगा हमारी टेकनोलोजी होगी और ये बुक होगी, उन्हें सब कुछ पता चल जाएगा और फिर दुश्मन पूरी दुनिया में अपना झंडा ले रहेंगे तुम्हारी वज़े से क्योंकि पास्ट बदलने के चक्कर में हम उसे खराब न कर दे समझ गए, इसलिए अपनी सीट पर जाकर चुपचाप वैट जाओ हाँ हाँ वहाँ सब ठीक है? हाँ, ऐसा कुछ नहीं जो संभाल लबाएं हम इन्हें ऐसे बांद कर रखेंगे फ्लाइट में कोई प्रॉब्लम नहीं है सही कहा न मैंने? हाँ, सही कहा सर अभी आपको परिशान नहीं करेगा थैंक्यू थैंक्स टु यू आप तो फायर एस्टिंग्विशर ले आई थी हमारी करन स्पीड से हम पिछले 150 मिनिट से हवा में हैं और हम न उपर जा रहे हैं न नीचे जा रहे हैं कम से कम पता है कहां जा रहे हैं हाँ, तु फ्रीक हाँ, इस वक्त हम लोग फ्रांस के आसपास कहीं पर हैं यानि हमें सफर जारी रखना है तो हमें कोई दोस्ट ढूनना होगा या एक सेफ लैंडिंग स्पेस ढूनना पड़ेगा, है न क्या हुआ कुछ इडियत्स प्लेन हाईजाक करके हिटलर को मारने की कोशिश कर रहे थे कुछ सोल्जर्स ने हमारी मदद की लेकि लेकिन आव पैसंजर्स को जवाब चाहिए होंगे वो भी जल दी कॉर्परल नाइजल शेफिड कॉलिंग कैप्टन वीलियम स्ट्रॉंग कैप्टन स्ट्रॉंग बोल रहा हूं बोलो नाइजल तो आप लोग यही हो अभी तक और तुम भी हमारे साथ हो और तुमने दस मिनिट लगा दी है हाँ खुद चीजे वक्त लेती है कैप्टन मैरे कमांड से बात की थी और वेस्टन फ्रंट के सोल्जर से भी और हमें आपकी बात पर पूरा भरोसा हुआ है उस टाइम ट्रेवल वाले बात पर नहीं पर आपकी लैंकैस्टरे वाली बात सही थी और सच कहूं तो हमें उसमें बहुत मदद मिली है किसी को भी उस फायर पावर के एक्स्टेंट का अंदाजा नहीं था और ऐसी इंफॉर्मेशन हमें खुद से पता भी नहीं जल पाती मुझे खुशी है कि हम किसी बात पर तो सहमत है ना जल हाँ आपने सही कहा हमसे अब जो भी होगा हम करेंगे लेकिन डंकर लेकिन डंकर के बाद हम ठूट चुके हैं वो बहुत बुरा मंजर था था वाट यह यह क्या कह रहे हो तुम ने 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 एलाइट फ्रोर्स ने लाखों ट्रूप्स को वहां से इवैक्वेट किया था इवैक्वेट आपने निउस्पेपर नहीं पढ़ा किया जैरीज ने हमें दोनों तरफ से घेर लिया था वो खतरनाक मनजर था हमारे आद है मिलियन सैनिक मारे गए तो यह कैसे हो सकता है बहुत बुरा हुआ क्या हुआ है वो कह रहा है कि डंकर में कतले आम हुआ था पर यह सच नहीं है डंकर तो एक बहुत सक्सेस्फुल अलाइड इवैकुवेशन मिशिन था उन्होंने चार लाग ट्रूप्स को रेस्क्यू किया था तो अगर तुम सही हो तो हम जिस पास्ट में हैं यह वो नहीं है जो हम जानते हैं सुनकर दुख हो आना ही जल वेल कैप्टन बात अब यह है कि हम आपकी कैसे हिल्प कर सकते हैं अभी हमें दो चीज की जरुवत है एक सेफ रास्ता और एक सेफ लैंडिंग की जगा और एक और चीज अगर तुम्हारे पास कोई भी इंफरमेशन हो एक अजीब से स्टॉम की तो हमें बताओ उससे जो भी हो पाएगा मैं करूंगा कैप्टन आपकी करेंट पोजिशन क्या है हम वायर के पास है इस वक बस इतना ही पता है थोड़ी देर पहले रेन को क्रॉस किया है और अब सीधे जा रहे हैं आप जर्मन बॉर्डर के पास है आपकी करेंट कर रहा है उसे पता है कि हम यहाँ है आसपास कोई फ्रेंडली है इसे एरिया में जो हमारी मदद कर सकता है आपकी एक्जैक्ट पोजिशन जाने बिना यह बता पाना मुश्किल है अगर हम तुम्हीं विजिबल हो जाएं तो क्या मतलब है आपका हम अपनी नैव लाइट आपके उड़ रहे हैं लेकिन हम लैंडिंग और रनिंग लाइट सौन कर सकते हैं तुम्हार हो इसके बारे में बहुत से सिस्टम्स फेल हो चुके हैं यह अनलोग है राइट है इसे शुरू करें करनल तक इसे तुरंट पहुचा दीजिए नाइजल एक चीज हमारे सामने आ रही है एक मिनिट कैप्टन वो अलाइज हो सकते हैं लेकिन वो बहुत तीजी से हमारी तरफ आ रहा है जल्दी कुछ करो वेल कैप्टन हमें तो कोई एरक्राफ नहीं तिख रहा है सुनिये अपनी अपनी सीट्स पर लॉट जाईए और किसी से कुछ मत करिए सबका ख्याल रखना जल्दी जाओ क्याप्टन हमें पता जला है कि आपके पीछे कुछ जर्मन क्राफ्ट्स हैं हम वहां पहुच गए है हम उन्हें घेरने ही वाले है जब तक कोई और ना करें आयर मत करना यहां सब से क्योर है कैप्टन हमारे जेट प्लेन के चारो दर्म है पक्का एक नाजी प्लेन है इनके पास जेट्स भी है कि आपके जेट्स कहां से आगए हैं सब चौकर ने रहना है और कभी भी मिल सकता है वोश यार इसे काम लेना होगा तल क्या आर कुछ एगा सुर्व हमारे मिशाने पर रहे पता यह क्या करना है एले जिनना का है उन्ता करो उट जी सौर्ट हम आपके ओड़र्स का वेट कर रहे है यह क्या हो रहे है मैं टबला है आप जेट्स को ओपर की तरफ लेकर जा रहा हूं क्या हो रहे है दाइनियल वो हमारे पीछे ही है और पिल चुका है टार्गेट सेट है बाया गो जया जग जग, जग जो जआँ जग. एक रादो भज़ में आवारा में आप करें लोग करने लोगी है अम्ने उन पर अबला कर दियाँ कि अबने उने अभी बी खेरा उआ और गाए वो हमारी रेंस बाहर उने के कोशिश कर रहे है हम उन्हें फॉलो कर रहे है एसाथ वो अभी हमारी पीछा है कुछा पता है के सब क्या हो रहे है कैप्टन वेल आप मुझे सुन रहे है अभी नहीं नहीं देवल भी गोलियां चाल रही है सुन रहे हो मुझे डामिट तुम्हारे पास कोई प्लाइन है हाँ शायद है बस दर्ना मत क्या क्यों सुन फिस वाल रहे आए सक्या क्या हुआ रहे है सुन रहे है सुन रहे है सुन रहे है जैस वेल 1 तौसब कुछ दोडेठी, रॉम सा यादी, मोड़ेठी, कुछ नवेठी दोड़ेठी, कुछ दोड़े रहा ही तो यादी? अब तो आदी को आदी जिङल खुगे है, इक रहा ही थादी दुड़े है चलती हुआ झाओ झाओ झाओ'? झाओ! तौ झाओा तौ झाओः झाओें! यृप अगो गोड़ोह लितो पेलावा, यृप नहीं है, यृप षिंग आगोरह भासारी झाली है. यृप यृप अमिड़ गोरे वरे प्रोगने रहे, यृप नहीं है. थोड़ी दे रॉर दाए, बस थोड़ी दे ठीक है, मुझे देखने दीजिए, दिखाइए मुझे गवराने की कोई बात नहीं है तो में यहीन है, हाँ ज्यादा ग्यारा गाहा हो नहीं है, अभी ठीक हो जाएगा, बस वेट करना होगा बहुत तेज़ दर्द हो रहा है, लेकिन मैं ठीक हो जाऊँगा, प्लेंग कैसा है बहुत बुरी हालत में है, बहुत सारा फ्यूल खत्म हो चुका है, और अभी और भी हो रहा है यह इतना बुरा है, बहुत बुरा है हम इसे फिर से साइकल करना होगा नाइजल, यहाँ एक प्रॉब्लम हो गही है नाइजल रेडियो में तो प्रॉब्लम नहीं अभी सिग्नल सायथ है, अम आउट आफ रेंज है शायद विल्यम स्ट्रॉब्लम तुम इनके साथ रहा, मेरी सीट पर बैठाओ आप शौर है? आप बलकुल कैप्टन कैमरोन, मेरे साथ चलाओ यह साथ सर, आप अपनी जगब पर पैट चाहिए, प्लीज आप कुछ कहें क्यों नहीं रहें? क्या मरने वाले? आपने अभी ता कुछ नहीं बताया आप ता कैसी चलता रहेंगा? सर, हम चाहते हैं कि आप शांत हो जाएए और अपनी सीट पर बैठिये थैंक्यू लेडिज और जेनल्मन, मैं हूँ आपका कैप्टन विल्यम स्ट्रॉंग और वक्त आ गया है, आपको सच पताने का हम निकल रहे हैं सर? नहीं, तुम नहीं हम जाएगे, क्या उनकी कोई खबर है? नहीं सर, मेरे उनसे आखरी बात होई थी तब वो दुश्मनों के साथ फाइट में थे, फिर कांटाक्ट चला गया, मुझे डर है मैं कोशिश करता हूं सर अगर बात होती है तो रेडार के बारे में सार इंफॉर्मेशन के काल लो यह सर, मैं पूरी कोशिश करूँगा अगर यह सच में कोई सूप प्लेन है तो दुश्मनों के हाथ आने से पहले हम खतम कर देंगे उससे खत्म करने के अलावा हमारे पास कोई रास्ता नहीं है माफी चाहूंगा कि अब तक आप सभी को अंधेरे में रखा गया हमें जो एक मामूली सा स्टॉर्म लगा वो उससे कई जियादा था हम इससे कुछ को और मेरे को पाइलेट डैनियल को भी लगता है कि हमने टाइम ट्रैवल किया है इन दोनों की मदद से और ग्राउंड पर हुए मेरे कॉंटाइक्ट से हमें पता लगा है कि हम इस वक्त फ्रांस में हैं और इन दोनों के हिसाब से इस वक्त हम नाइटीन फॉर्टी में हैं यह इंपासिबल है फर्क नहीं पड़ता हम एक वार सोन में हैं और इस वक्त खत्रे में हैं अगर हम बादलों में छुपे रहेंगे तो हम सेफ रहेंगे सबसे जरूरी बात यह है कि आप सभी लोग शांती बनाये रखें हम यही कर सकते हैं कि लैंडिंग के लिए कोई सेफ जगा ढूने कि आप तयार हैं लैंडिंग की बात करें तो दूसरे प्लेंज की फाइरिंग की वज़े से हमारा लैंडिंग येर डामेज हो गया है वो खुल नहीं रहा है मैं उसे ठीक करने जा रहा हूं पर अकेला नहीं कर सकता कोई है यहां पर जो मेरी मदद करना चाता है कौन है जो मेरे साथ नीचे चल कर मेरी मदद करेगा क्याप्टन मैं एक इंजीनियर हूं हम हाइड्रालिक्स पर काम कर रहे हैं ना बिल्कुल सही का मैं चलूंगी आपके साथ थांक यू तरेसा भीन मदद के लिए शुक्रिया थेरेसा ना फैंक अलिए है कोई और है है मुझे लगते मैं इंकी मदद कर सकता हूं तुम यह को सुनिये कैप्टेन मैं मैं आपकी मैं मैं आपकी मदद करूँगा कैप्टेन थैंक यू मिस्टर हेक्टर मेरा नाम हेक्टर है तुमसे मिलके खोशी हुई हेक्टर थैंक यू मैं आपके साथ हूँ, शुक्रिया मेरे दोस्त, अब हम नीचे जाने वाले हैं, फ्लाइट क्रूज आपको संभालेगा, डैनियल प्लेन उड़ाने वाला है, कोई प्रॉब्लम होई तो वो मुझे बताएगा, हम आपको अंधेरी में नहीं रख सकते, अब हमारा फोकस है, फेकर मित करना, मैं आता हूँ, आपको पदा है ना, टाइम ट्रेबल इंपॉसिबल है, अफकोस पदा है, सब कुछ पॉसिबल है, अगर विश्वास हो तो, पंग्चा नहीं है, इस अची बात है, कैप्चिन यह देखिए, शायद हमें इसे स्प्लाइस करना चाहिए, हम तुम बहुत तेज हो, मुझे अच्छा लगा, हेक्टर, एक्टर, हम जोनोले है, शायद हो जायेगा, अब शायद हो जाये का तुम आपके है, क्घानियल, हमने दरु जाए खोला है। एर को डाउन करने की कोशि़िश करेओ. कॉपी देख लिया अब उसे बाहर निकालना है दैनियल लैंडिंग ग्यार को फिर से बंद करो अब कुछ हुआ कॉपी देख बंद करने के लिए स्लो करना होगा स्पीड को हंडेड़ एंपिफ्टी नॉट्स के आसपास लेया ओके कॉपी प्लीज मुझे करने दीचे मैं तुम्हें नहीं जाने दे सकता प्लीज इस प्लेन को दो पालेक्स की ज़रूरत है उनमें से एक आप है प्लीज समझ यह प्लीज अपना ध्यान रखना काम हो गया विल एक्टर! सबहल कर! सबहल कर है कर है तॉट एक्टर! आराब से हेक्टर! वील्स की तरफ आओ कमोन हेक्टर तुम कर सकते हो हेक्टर कमोन हेक्टर लैंडिंग यार को बंद करो जल्दी कमोन हेक्टर मेरे हाथ पक्ड़ो कमोन हेक्टर विल्स अप्टी गया नहीं हां हम ठीक है हमने कर दिखाया काम हो गया अप्ट पार्णिग गया अब ठीक है यह जूप वह भी इन दो हीरोस की वज़े से थाइसे चल रहा है हमनी जुतना सोचा था उसे ज्यादा फ्यूल खाई अब सिर्फ 90 मिरट का फ्लाइट टाइम बचाए का रो यह मरो अभी हम कहा है हम लोग बॉडर पर गई हैं फ्रांस या स्वीजिलंड बहुत अब मुझे संभालने दो ओके हम इन आइजिल से कॉंटाक करना होगा उसे बताओ हमारे पास ज्यादा टाइम नहीं है मुझे पहली एक गुली लग शुकी है आज लेडिस और जेंटलमेन हम एक डिसेंट करने वाले हैं जिससे रेडियो कॉंटाक बन सके नाइजिल कम इन मेरी आवाज आ रही है कैप्टन स्ट्रॉंग नाइजिल तुम्हारी आवाज सुनकर अच्छा लगा ओपर वाले आपने अचानक ऐसे कॉंटाक्ट तोड़ दिया तो मैं डर गया था लेकिन आप आखिर उन प्लेन से बच्चे कैसे हैं हमें बादल के ऊपर से जाना पड़ा था कम से कम अब हमें अपनी रेडियो ट्रांस्मिशन रेंजिस तो पता हैं आपके करेंट लोकेशन क्या है हम स्विस बॉर्डर के ऊपर है हमारे पास सिर्फ 80 मिनिट्स उडने का फ्यूल बचा है हमारे पास ज्यादा टाइम नहीं है आपने पहले किसी स्टॉम के बारे में जिक्र किया था हां किया था यहां पर आने से पहले हम लोग एक स्टॉम से गुजरे थे ऐसा मैंने पहले कभी नहीं देखा था काले बादल थे और सेंटर में किसी तरह की ब्लू एनरजी थी ठीक है मैं इन्वेस्टिगेट करता मेरे कमांडिंग ओफिसर कह रहे हैं कि मैं आपसे उस रडार सिस्टम के बारे में ज़ादा इन्फॉर्मेशन मांगो तुम क्या जानना चाते हो नाइचल सब कुछ जो आप मुझे बता सकते हैं कैप्टेन क्या मैं बता हूँ अब मेरा नाम है बैनेट ये रडार तेर की नूस पर होता है जो आसपास के एरिया की चीजों को डिटर्माइन करता है और कॉपिट में एक कॉंसोल है जो बुल्स आई की तरह बिल्कुल दिखाई देता है ये सिगनल्स के लिए काम में आता है और स्क्रीन पर डिस्टेंस लगातार शो करता है और बस इतना ही आसान था पर हमारे लिए बहुत यूसफुल है इसी के वज़े से तो हम अब तक जिन्दा है वेल उमीद है कि आप अमेरिकन्स जल्द ही वार में शामिल होंगे और टेक्नोलोजी फ्रेंट पर हमारी मदद करेंगे कहा थाना हम जरूर करते अगर कर पाते तो विलियूम एक बात और है जो आपको जाननी चाहिए मेरे कमांडिंग ओफिसर चाहते हैं तुम्हारे दोस्त फिर आ गए नाइजल हम निशाना लगा चुके हैं आ उपर से पाया कि सोच क्या रहे हो चल्दी पाया को रूँ कि शारत फिर से हमारा कनेक्शन तूट जाएगा बस खुद को सेफ रखिएगा कि विल वो है रहा है कि विल भूह रहा है कि विल भूह हИ्-दव कहए है कि समया यह कभोई है यह कमारे पीच है और यह ंभारे आगए ट्हिर कुए द सबता, कर समय को अए, युछ ङगए, किष्म को, तस्यारे ज ने सब्सक्रा कर देल विल्ष? विल्ष? विल्लम छोक्राँपम विल्यम विल्म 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 बंहले सकी किच्चो! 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 पीछे सब कैसे हैं? पैसेंजर और क्रूव कुछ विंडोस टूटी हैं और सब डरे हुए हैं लेकिन हम सब ठीक हैं तो… थांक्स बताओ आप क्या करें हम पस गए हैं रडार सिर्फ एक चोड़ी सी वर्निंग देता है और उसके बाद हम सिर्फ और सिर्फ Najil से बात कर पाता हैं पस क्योंकि हमारा राडार लोकलाइजड है हम सिग्नल के अपी सेंटर पर हैं ये सिर्फ हमारे आज पास की चीजों को… सब्गू कर सकता है अगर हमारा रडार जमीन पर हो तो दुश्मन के फाइटर प्लेन को ट्रैक करने में हमारी हेल्प कर सकता है यह सई रहेगा तो इसे नाइजल को दे देते हैं नाइजल की स्टोरी में सच्छा है नहीं है, अब तक उनके पास रेडार आ जाना चाहिए था और जैसे वो बात कर रहा है, उसे लग रहा है कि अभी भी और साल लगेंगे शायद इसी लिए हम यहाँ है, हिटलर को मारने के लिए नहीं, बलकि प्रेटिशर्स को शायद रेडार देने के लिए हम प्लेन की नोस से उसे काट सकते हैं, और किसी स्पॉर्ट पर एर ड्रॉप कर सकते हैं, वो उसे ले लेंगे और हमारा एर ट्रैफिक कंट्रोल बन जाएगा और हिस्ट्री बदलने का क्या होगा? जैसा हमने सुना है, लगता है हिस्ट्री पहले ही बदल चुकी है डंगर का बैटल वो हार गए? किसे पता क्या सच है और क्या जूट है? इससे शायद हम और वो दोनों उस हिस्ट्री तक पहुँच जाएं जो हमें पता है शायद इससे ही सब कुछ ठीक हो जाए विल, आप भले टाइम ट्रैवल पर यकीन ना करें लेकिन आपने खुद ही कहा था हमारे पास आप्शन्स नहीं है तो आजल को पताओ, उसे क्रिस्मस प्रेजेंट जल्दी मिलने वाला है अरे नहीं, मिसाइल अरे विल, ठाजरे वेरा अरे आप झान आप झाल जाए नाइजल कम इन नाइजल कम इन नाइजल कम इन विल शुक्र है मुझे लगा तुम्हे कुछ हो गया है इतनी जल्दी नहीं मारेंगे मेरे दोस्त पर एक मिसाइल टकराने ही वाला था नाइजल सुनो किसी और प्लेन की नहीं शायद वो जमीन से ही छोड़ी हुई थी विल मुझे लगता है तुम्हें बता देना चाहिए नाइजल सुनो हम स्विस बॉर्डर से सौ मील दूर है और हम तुम्हें गिफ्ट देना चाते हैं हमारा रेडार या तुम कोई ड्रॉप साइड ढून सकते हो विल आप शूर है आप ऐसा करना चाह मैं वहां एक प्लेटून देश दूँगा जो रेडार को ले आएगी अगर आपने साइड से ड्रॉप किया तो हम कर देंगे तो फिर ठीक है चर्मन टेरिटेरी में जंगल के पास एक फील्ड में तेर मत कीचेगा तुम तक पहुंच आएंगे यही दूआ है दोस्त ओवर सुना तुमने दस मिनिट तुम और डैनिल नीचे जाओ एक्टर और टरेस्या को लेकर जाना बॉक्स को प्लेन की नोस से काट देना और एक स्क्रीन लगा देना डेल हमें इस रेडार को एक सेफ राइट देनी होगी कुछ ऐसा करो जिससे यह एक हजार फीट की दूरी भी तूटे तैय करें अब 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 करना चाहते हैं उसे वह में तभी मिल सकता है जब आप अपने अटैक्स बंद करवाएंगे को और सारे एर अटैक्स को रोग दो अभी जाओ आपके पास कुछ ऐसा है जिससे पैरशूट की तरह यूज कर सकें क्या मैं कुछ बदद करों यह मैंने अपने ग्रेंडचिल्रन के लिए लिया था वो लंडन में रहते हैं थैंक्यू सो मच शुक्रिया यह चाहि राइक लोगोड़ में शिचOME के विखले में हाहाँ तेक्रिया सनिकर्ण हमारे पास बैटरी है क्या हम इससेल हमारे पास बैटरे इंक्या मुझे यूएस्बी बैटरी चाहिए किसी के पास है क्या मेरे पास एक है हाँ मेरे पास भी है सब कुछ इस पर रख दिया है चलो जलो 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 जड़ी होँ जलो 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 जलो। बैनेट हम 10,000 ञीर से भी नीचे हैं जलो। व lanें जलो। टो नाओ, कॉलीअ, नाओ, जलो। पिंदेए्, टोढॖ diagnose tay लेशी शुरम भी बंपकर यहाँ केप्टन पैकेज हवा में है, आई रिपीट, पैकेज हवा में है, नाइजेल पैकेज निकल चुका है, शानदान, ट्रूप्स भेज दिये हैं उसे लेने के लिए, मैं अभी उपर की तरफ जा रहा हूँ, डबल स्पीड से जाईए, हमारे कोट ब्रेकर्स ने बहुत सी बाते सुनिये, बहुत जल्द आपके बीचे दुष्मनाने माले हैं। सर, वह प्लें हमारे एरिया में जुका है, क्या उस पर अटाईक करना है, आई रिपीट, क्या उस पर अटाईक करना है, वहाँ, चलो चलदी करो, काम अबर है, काम अबर है? सब्सक्राइज तरोगा है तेयर शुणगे कि अगले उताए अगले थाखा देश अगले खालता बखालता समाने याँ वर भांग वर रे से वर बादो यह जो अगले वाला अगले नाइजिल अमारे पास ज्यादा वक्त नहीं है तुम्हें पैकेज मिला या नहीं वो बस आता ही होगा थोड़ा रुकिये प्लीज जाओ जल्दी लेकर आओ उसे विल हमें पैकेज मिल गया है वो आने ही वाला है वो तुम्हारे पास आने वाला है मैं क्लोजेस रेडियो अपरेटेर हूं ड्रॉप साइट से नाइजल तुम हमारे गाइडिंग एंजल हो प्रियो प्रियो वाला है वो दे कहाँ वैजल हो चुम्हारे वीतयाओ कर दो झार शूज कर दे घो कर दो गड़ा GAV हाँ शाबाज तुमने ढूंदी लिया विल हमें रेडार मिल गया है बहुत अच्छे नाइजिल अब जल्दी करो हमारे पीछे दुश्मन के प्लेन्स है नाइजिल हमारा फ्यूल खत्म होने वाला है हमें बादलों में जाना है जल्दी मिल गया मैं आस्मान को स्कैन कर रहा हूँ ओके क्याप्टन साउद इस्ट की तरफ जाकर थ्रॉटर को हिट कीजिए अभी तुम शौर हो नाइजिल हाँ मैं शौर हूँ अब मूव कीजिए मेरे सामने वो एर्ग्राउट है नहीं मैं कुछ नहीं कर पा रहा हूँ मैं फायर करने के लिए दयार हूँ राइटो इंको आस्मान से बहुत थे दो यह पक्का वर्ल्ड वार टू है यह और कुछ नहीं हो सकता यह कैवेडर कहां से आ रही है मेरे कलीक्स आ गये नाइजल तुम कमाल हो तुम सइथ है यह सच में नाइटीन फॉर्टी है हाँ बिल्कुल है आपको साफ आस्मान मिलने वाला है मैं आपको सेफ लैंडिंग साइट पर पहुंचा दूगा मैं मैं शौर नहीं हूँ लेकिन आपके ठीक सामने एक बड़ा ब्लिप है क्या वो कोई प्लेन है हम रास्ता बढले आपको दिख रहा हो इसके आगे कुछ नहीं है आपको क्या दिख रहा है यह वोटेक्स है यही है जो हमें यहां लेकर आया था हमें इसी में जाना है हमारे पास सर्फ दस मिनिट है नाइचल मैं फिर भी आपके लिए एक सेफ लैंडिंग साइड ढूंड रहा हूं विल मुझे बताए कि इसी चीज ने हमें यहां तक पहुंचाया और 1940s में हम सेफ लैंडिंग नहीं कर सकते यह कहते हुए मुझे दुख हो रहा है लेकिन आपके लिए यही बेस्ट आप्शिन है लेडिस और जन्रमें फिरसे टर्बुलेंस होने वाला है मैं शुक्री आदा करता हूँ आपके पेशिंस असिस्टेंस और हम पर भरुसा करने के लिए कि मुझे आप सब पर कर भाएं ऐसा लग रहा है हम मरने वाले हैं थोड़ी देर में पता चल जाएगा कि आइजल तुमने चो किया उसके लिए बहुत-बहुत शुक्रिया हम एलाइसे ही करते हैं कैप्टर अपना ख्याल रखना कि आप भी अपना ख्याल लगना क्याप्टन आप सभी फ्लाइट फोर्टु वाले खुश रहें चलो घर चले है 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 ह् है हृ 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 है आई ये वोटू, शुक्र है, कहा थे आप? हमें अचानक आप जर्मनी के TXL में मिलेंगे हम सब बताएंगे, अभी फ्यूल खत्म है हमें जल्दी से लैंड करना होगा आईए वोटू, इस इस TXL तार आप आदवे क्लियर कर रहे हैं और एमजनसी एक्विमेंट्स भेज रहे हैं पस लैंडिंग में दिखकरता हूँ आईए वोटू, रनवे क्लियर है, आप आ सकते हैं क्यूल खत्म हो गया है ठीक है, तो इस प्लेन को गलाइड करवा देते हैं आईए वोटू, अपने इसाफ से रनवे चुन लीजिए, सब क्लियर है, लैंडिंग करवा संदे है फ्लाप्स को ड्रॉप कर रहा हूँ म... यह डाउन करो कर दिया, सर स्टेड़ी रखो स्टेड़ी रखो, शाबाश क्या बात है सब यह मंट्जर्स के सर्विस वेगल स्रवेज केट पर ले आईए वो डी और जी के इंटर्सेक्शन पर रुके है टी एक्सल, यह फ्लाइट फो टू अम पहुंच गए है बिल्कुल सुरक्षट अम पहुंच गए कॉपिटाट आईए वो टू वेलकम टू बर्लिन टी एक्सल यह कौन सा साल है आप बहुत मजाद करते हैं कैप्टन वेलकम बैक आप जामनी यह वाला जामनी यह वाला जामनी आहाँ प्रभार्को जो नच्छेता है सच में आपको भी देख एक है जड़ो मुझा बढ़र जड़ो आजो कहारी हम सब कर माँ नियाद रखे एक हम है अज़ जब माँ खे एक आप था थाद रहाँ थाद रूले निया खे एक है थे एक है सब चले गए बस एक जंट्रमन बचे हैं वहां पीछे मैं देखता हूं नहीं तुम जाओ एक्स्क्यूज में सर आपको चलना चाहिए वह हां बस एक मिनिट कैप्टन मैं अपना एक अधूरा काम पूरा कर लूँ अब हो गया मैं आपसे माफी जाता हूं आपको वेट करवाने के लिए अब मैं तयार हूं कहते हैं ना वर्तमान से अच्छा कोई समय नहीं होता तो चलें थैंक यू कर दो कर. कर दो कर दो कर दो झाल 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 झाल